हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मैं हूं CA Pankaj sarawagi और आज की वीडियो में जो अभी आपका June 2024 में OMSM का पेपर हुआ था, आज हम उसका एमसीक्यू क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। फुल फ्लेज जो पूरा का पूरा पेपर है उसका सॉल्यूशन हम आपके लिए लेकर आएंगे जल्दी, आपके एग्जामिनेशन ओवर हो जाने के बाद। लेकिन काफी सारे बच्चों की डिमांड है, सर कम से कम जो एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं उनका तो सॉल्यूशन हमें बता दीजिए। तो जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन है उनका पूरा डिटेल्ड सॉल्यूशन और जो थ्योरेटिकल है उनका भी सॉल्यूशन, लेकिन केवल और केवल एमसीक्यू का सॉल्यूशन जो है वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इंटरमीडिएट का ये एग्जामिनेशन का आपका June 2024 का पेपर था, जिसमें हम सबको आइडिया है कि 100 नंबर का हमारा पेपर हुआ था, 3 घंटे का पेपर हुआ था, जिसमें सेक्शन ए जो था ऑपरेशन मैनेजमेंट का, सेक्शन ए जो था ऑपरेशन मैनेजमेंट का, उसके अंदर आपको यहाँ पे 15 क्वेश्चन दिखाई दिए दो दो नंबर के, मतलब 30 नंबर का एमसीक्यू था। ऐसा नहीं था कि इसके अंदर केवल ओएम था, इसके अंदर एसएम के भी आपके एमसीक्यू क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आजकल OMSM का एक साथ ही पूछा जाता है, भले ही वो सेक्शन ए हो, भले ही वो सेक्शन बी क्यों ना हो, क्योंकि अगर आप सेक्शन बी में भी जाओगे तो सेक्शन बी में भी यही है कि आपको आ, 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे 7 में से। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ओएम का अलग पेपर बन रहा है, एसएम का अलग बन रहा है, वो एक साथ ही आपको देखने को मिलता है। बस यहाँ पे हेडिंग में गलती से लिखा हुआ है ऑपरेशन मैनेजमेंट, बाकी ये OMSM दोनों के ही होते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपका कंपलसरी होता है, ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए एमसीक्यू पे मूव ऑन करूंगा, जिसमें पहला एमसीक्यू था आपका, let's consider an example of a product manufacturing company who is aware that it needs to produce the products. ठीक है, one of the important aspect involved in the operational planning which is related to the question how much to produce, how much मतलब डिमांड कितनी होगी, कितना हमें प्रोड्यूस करना पड़ेगा, is known as process selection and layout, aggregate planning, demand forecasting या क्वालिटी मैनेजमेंट। सर सही आंसर था इसका डिमांड फोरकास्टिंग, क्योंकि उसी के बेसिस पे आप क्या करते हो, प्रोडक्शन करते हो। तो सी आपका करेक्ट आंसर था पहले पॉइंट का। सेकंड पॉइंट की बात करें तो blank of a plant is the maximum rate of output. Maximum rate of output होता है सर कैपेसिटी, गुड्स और services the plant can produce, production potential, demand या capacity. D will be your correct answer. Capacity of a plant is the maximum rate of output the plant can produce. Third MCQ था आपका, which one of the following basic type process type, basic process type is used when a very highly standardized product is desired in high volume. Sir, highly standardized product in high volume, that is nothing, continuous process. B will be your correct answer. Continuous process में very highly standard product high volume में प्रोड्यूस किए जाते हैं। नेक्स्ट था fourth one, Fourth one, which one of the following production control is typically found whenever a particular bottleneck machine exists in the process of manufacturing? Sir ये क्वेश्चन पता नहीं कितनी ही बार आपके एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है। A will be your correct answer, load control. और फिफ्थ एमसीक्यू की बात करें तो फिफ्थ एमसीक्यू था आपका which one of the following ISO standards evaluate the management of the entire manufacturing process from purchasing to design to training. Sir ISO 9000 है जो कि purchasing to design to training के साथ डील करता है। तो पहले जो पांच एमसीक्यू थे फुल्ली थियोरेटिकल थे, जैसा कि हमें पता भी है कि OMSM में थियोरेटिकल एमसीक्यू ज्यादा आते हैं, प्रैक्टिकल कम आते हैं, बट सिक्स्थ एमसीक्यू आपको प्रैक्टिकल देखने को मिल गया। A zinc plant of ZOS Limited manufactures product Z of 30 units per shift of 8 hours. Sir ये आपका एक्चुअल प्रोडक्शन है कि आपने एक्चुअल में 30 यूनिट बनाई है 8 घंटे में। If the standard time per unit is 12 minute, अगर आपको बोला जाए 12 मिनट में एक यूनिट बना के देनी है, इसका मतलब आपको बोला जा रहा है एक घंटे में 60 मिनट होते हैं तो 5 यूनिट बना के देनी है। What is the productivity per shift of 8 hours? अगर आपको बोला गया 12 मिनट में एक, तो मतलब एक घंटे में 5, तो 8 घंटे में 40 यूनिट आपको बनानी थी, लेकिन आपने 30 ही बनाई है, तो स्टैंडर्ड आउटपुट अगर 5 यूनिट बनानी थी एक घंटे में तो 8 में 40 यूनिट आपको बनानी चाहिए थी, एक्चुअल में 30 यूनिट ही आपने बनाई है, तो प्रोडक्टिविटी कितनी है आपकी 30 divide by 40, it will be 75%। D will be your correct answer, 75% will be the correct answer. Next seventh MCQ फिर से theoretical, which one of the following design test ask, design test ask whether a proposed structure will set up links between part of the organization that are important but bound to be strained. Sir ये होता है डिफिकल्ट लिंक टेस्ट होता है, ये difficult link test proposed structure will set up links between part of the organization that are important but bound to be strained. C will be the correct answer. इसके बाद एट्थ अपने को फिर से एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिल जा रहा है। RON Limited, a manufacturer of ball bearings, provide the following items that is being managed using a fixed order quantity model with safety stock, जिसमें एनुअल डिमांड जिसको डी से इंडिकेट किया गया 24,000 यूनिट, ऑर्डर क्वांटिटीज को QO से इंडिकेट किया गया 3600 यूनिट्स, सेफ्टी स्टॉक रख रहे हैं 400 यूनिट्स का। What is the average inventory level? तो sir fixed order quantity model with safety stock में एवरेज इन्वेंट्री लेवल का फॉर्मूला होता है QO अपॉन में 2 प्लस SS। QO मतलब ऑर्डर क्वांटिटी, SS मतलब सेफ्टी स्टॉक। तो QO था 3600 डिवाइड बाय 2 प्लस में सेफ्टी स्टॉक, इसको सॉल्व किया आया 2200 units. C will be your correct answer.
ये न्यू सिलेबस में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, ओल्ड सिलेबस में ये नहीं होता था। इसके बाद नाइन्थ जो है वो भी आपको एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन मिल जा रहा है। The slack time of the tail event, slack time of the tail event and slack time of the head event of an activity M are 15 days and 2 days respectively. Tail event का स्लैक टाइम 15 दिन है और हेड इवेंट का 2 डेज है। If the total float of activity is 16 days, free float क्या होगा? तो सर फ्री फ्लोट का फॉर्मूला होता है total float minus slack time of head event. तो ये हो जाएगा 16 डेज आपका टोटल फ्लोट है, तो 2 दिन इसमें से माइनस कर दो, 14 days will be your correct answer. B will be your correct answer, B will be your correct answer. तीन आपको एमसीक्यू प्रैक्टिकल देखने को मिले हैं। <laughs> नेक्स्ट जो टेंथ है वो आपका थियोरेटिकल है, मतलब 10 में से अभी तक 3 एमसीक्यू है। Which one of the following digital marketing strategies is a form of paid advertising? Sir SMS से आ गया question. That allows marketing teams to essentially purchase traffic to their website. Sir pay per click में ऐसा होता है, पे पर क्लिक जो है ये एक पेड एडवर्टाइजिंग का तरीका है जिसमें आप ट्रैफिक परचेज करते हो अपनी वेबसाइट के लिए कि हमारी वेबसाइट पे लोग आए, ट्रैफिक आए। Next 11th, which one of the following is or are true for a blue ocean strategy? Sir पहला ही ठीक है, create and capture new demand, क्योंकि both the competition, exploit existing demand, compete in existing market, ये तीनों के तीनों आपको रेड ओशन स्ट्रेटजी में देखने को मिलते हैं। A will be your correct answer. Next 12th, अब आपके एसएम में से ही है। Which one of the following sorts of business defined by the market growth, that is market share axis of BCG matrix, is a business unit with high market share in a matured market? Sir cash cow में ऐसा होता है, high market share in a matured market. A will be your correct answer. Next 13, blank is the science of using mathematical calculations and logic to generate time effective sequence of tasks considering any resource and cost constraint. Sir ये वापस आपका OMS से आ गया। Scheduling is the science of using mathematical calculation and logic to generate time effective sequence of task considering any resource and cost constraint. A will be your correct answer. और 14 और 15 भी अपने को थियोरी ही देखने को मिल रहे हैं। Which one of the following announces what the company is providing to society, either a service or a product? Sir mission, mission है जो कि ये बताता है कि what is the what company is providing to the society, whether a service or a product. Again ये SMA से आपको देखने को मिल रहा था और लास्ट जो है वो भी आपको SMA से ही देखने को मिल रहा है। Fifteenth one, which one of the type following type of cloud computing is a distribution model that delivers software Application over the internet, these application are often called web services. Sir infrastructure as a service, no. Platform as a service, sir software as a service, SaaS, software as a service over the internet. C will be your correct answer. तो ये 15 एमसीक्यू थे आपके, इन 15 में से 3 आपको प्रैक्टिकल देखने को मिल रहे थे और 12 जो एमसीक्यू थे वो आपको थ्योरी यहाँ पे देखने को मिल रहे थे। तो आज की वीडियो का मेन पर्पज यही था कि ये जो OMSM का पेपर हुआ था जून 2024 में, मैं आपको इसका एमसीक्यू का एक क्वेश्चन, जो एमसीक्यू क्वेश्चन थे 15, इसका एक मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा दूं ताकि आप अपना एमसीक्यू क्वेश्चन का एक एनालिसिस कर सके। जो बाकी क्वेश्चंस है, जो ओएम के प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, थियोरेटिकल पे तो ज्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं करेंगे नो डाउट, बट जो ओएम के प्रैक्टिकल क्वेश्चन है इनका सॉल्यूशन जल्दी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकर आऊंगा आपके एग्जाम्स ओवर होने के बाद। अभी आप अच्छे से अपने एग्जाम दीजिए। दो पेपर आपके सेकंड ग्रुप के ऑलरेडी हो चुके हैं। FMBDA जो है उसके लिए हमने आपके लिए वन डे बिफोर एग्जाम एक प्रिपरेशन कर रखी है कि कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, उनको आप जरूर देखिए ताकि आपको पूरा सिलेबस नो डाउट आप कवर करके जाओ, बट ऐसा ना हो कि आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक छूट जाए और जो अनइम्पॉर्टेंट है वो आप कवर कर लो। तो पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमने डिस्कस किया आपके साथ उसकी वीडियो देख लीजिए और उसकी वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूं, वो आप देखिए। उसके बाद आपके पास टाइम बचता है, बाकी बचे हुए टॉपिक भी आप जरूर जरूर कवरेज करके जाइए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट की भी मैं इस तरीके से ओ जो जैसे मैंने OMSM के एमसीक्यू क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किए हैं, बाकी पेपर के भी एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, इवन पूरे पूरे पेपर का सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे, बट थोड़ा उसमें टाइम लगेगा। बट एमसीक्यू क्वेश्चंस जो है हम साथ के साथ इस बार आपके साथ डिस्कस करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। This is all about for today. Thank you, bye bye and all the best.